बेटे के दो जन्म प्रमाण पत्र मामले में आजम खां, अब्दुल्ला और उनकी पत्नी तजीन फातिमा को सात सात साल की सजा सुनाई गई है। इसके बाद तीनों अलग अलग जेल में बंद हैं। सजा के खिलाफ आजम खां ने सेशन कोर्ट में अपील की थी। इसकी सुनवाई करते हुए कोर्ट ने निचली अदालत के फैसले को बरकरार रखा है। कोर्ट ने कड़ी टिप्पणी करते हुए कहा कि सपा नेता आजम खां नौ बार के विधायक और प्रदेश सरकार में मंत्री रहे हैं। अब्दुल्ला आजम भी विधायक और डॉक्टर तजीन फातिमा प्रोफेसर और राज्यसभा की सदस्य रही हैं। ऐसे लोगों से गलत काम करने की उम्मीद नहीं की जा सकती, इसलिए निचली अदालत का फैसला बरकरार रहेगा। बेटे अब्दुल्ला आजम के दो जन्म प्रमाण पत्र का मामला भाजपा विधायक आकाश सक्सेना ने गंज थाने में 2019 में दर्ज कराया था। इस मामले में सपा नेता आजम खां, उनकी पत्नी तजीन फातिमा और अब्दुल्ला आजम को आरोपी बनाया गया था। इस मामले में MP-MLA मजिस्ट्रेट ट्रायल कोर्ट ने 18 अक्टूबर को तीनों को सात सात साल की कैद सजा सुनाई थी। साथ ही पचास हजार रुपए जुर्माना लगाया था। कोर्ट के इस फैसले के खिलाफ सपा नेता आजम खां ने सेशन कोर्ट में अपील दायर की थी, जिस पर शनिवार को एमपी-एमएलए सेशन कोर्ट ने अपना फैसला सुना दिया है। जज डॉक्टर विजय कुमार ने निचली अदालत के फैसले को बरकरार रखते हुए तीनों की अपील खारिज कर दी है। जिला शासकीय अधिवक्ता फौजदारी अमित सक्सेना ने कोर्ट में कहा कि निचली अदालत का फैसला विधि सम्मत है। निचली अदालत में मौखिक और दस्तावेजी साक्ष्य के आधार पर फैसला सुनाया गया है, लिहाजा तीनों की अपील को खारिज किया जाता है। बता दें कि सेशन कोर्ट ने आजम परिवार की याचिका खारिज करते हुए 40 पेज में फैसला सुनाया। कोर्ट ने 37 दिन के भीतर अपील पर अपना फैसला सुना दिया है और 18 अक्टूबर को निचली अदालत ने आजम खां, अब्दुल्ला आजम, डॉक्टर तजीन फातिमा को सात सात की कैद सजा सुना दी है। तीनों के अधिवक्ताओं की ओर से इस फैसले के खिलाफ 16 नवंबर को सेशन कोर्ट में अपील दायर की गई थी, जिसके बाद शनिवार को कोर्ट ने फैसला सुनाया और 21 दिसंबर को ये बहस पूरी हुई थी। बता दें कि सपा नेता आजम खां से मिलने की कोशिश में लगे सपाइयों को पुलिस ने कलेक्ट्रेट और जौहर रोड स्थित गेट से खदेड़ दिया। इसको लेकर कई बार हंगामे की स्थिति भी पैदा हुई है। बता दें कि दो जन्म प्रमाण पत्र के मामले में ही अब्दुल्ला आजम की विधायकी चली गई गई थी। उनके निकटतम प्रतिद्वंदी रहे नवेद मियां ने उनके निर्वाचन को हाईकोर्ट में चुनौती दी थी। कहा था कि अब्दुल्ला नामांकन दाखिल करते समय न्यूनतम आयु की शर्त को पूरा नहीं करते थे। हाईकोर्ट ने 16 दिसंबर 2019 को अब्दुल्ला की विधायकी निरस्त कर दी थी और सुप्रीम कोर्ट ने भी हाईकोर्ट के आदेश को बहाल रखा था। तो इस खबर पर आपकी क्या राय है, आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा।